अब देखो, ये बात तो बिल्कुल अनडिनाइबल है कि जब भी मास सिनेमा की बात आती है तो उसमें साउथ इंडस्ट्री डेफिनेटली रूल करती है। एंड उसका रीजन ये है कि वो जिस तरीके से अपने हीरोज को प्रेजेंट करते हैं वो लिटरली एक डेमी गॉड की तरह होता है। तो अब इसी से मास सिनेमा के पैटर्न पे आ चुका है Baby John का टीजर, जिसको नाम दिया गया है taster cut. And undeniably teaser में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिसने मुझे काफी ज्यादा इंप्रेस किया, but at the same time teaser के दो ऐसे मेजर एस्पेक्ट्स भी हैं जिसके बारे में मैं थोड़ा बहुत स्केप्टिकल हूँ। सबसे पहले इनकेस अगर आपको नहीं पता तो आपको बता दूं, ये फिल्म थेरी फिल्म का रीमेक है जो कि 2016 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में हमको विजय थलापति दिखाई दिए थे, जिसको खुद एटली कुमार ने डायरेक्ट किया था, जिन्होंने बिगिल, मर्सल और जवान जैसी फिल्में बनाई हैं। और इस फिल्म यानी Baby John को भी एटली कुमार ही प्रोड्यूस करने वाले हैं। और उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं वो उनके असिस्टेंट डायरेक्टर रह चुके हैं, जिनका नाम कलीस है। और एग्जैक्टली यही रीजन है कि अगर आप इस पूरे टीजर को ध्यान से देखेंगे तो जो भी आपको स्टाइल दिखाई दे रहा है, जो मासी एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं, प्लस जो Varun Dhawan का स्वैग है, वो सारी आपको एटली कुमार के डायरेक्शन की याद दिला रहा होगा, क्योंकि ये स्टाइल उन्हीं का रहा है। वहीं अगर मैं Varun Dhawan की बात करूं तो वी ऑल नो कि उन्होंने बहुत सारी कॉमेडी फिल्म में तो काम किया है, बट आज तक Varun Dhawan ने एक भी ऐसी फिल्म नहीं की है जिसमें उनको प्रॉपर मासी अवतार में प्रेजेंट किया गया हो, यानी जिस तरीके से वो Baby John के टीजर में दिख रहे हैं, जहां उनके दो लुक्स हैं, मल्टीपल फाइट सीक्वेंसेस हैं। और अगर आप इस टीजर को ध्यान से देखेंगे तो इससे एक चीज बिल्कुल क्लियर होती है कि ये फिल्म पास्ट और प्रेजेंट के बीच में फ्लक्चुएट करेगी। यानी बहुत लोगों को ऐसा लग रहा है कि इस फिल्म में प्रोबेबली Varun Dhawan का कोई डबल रोल है, लेकिन अगर आपने थेरी फिल्म देखी हो तो आपको ये बात क्लियर होगी कि Varun Dhawan का इस फिल्म में डबल रोल नहीं होने वाला है। ये फिल्म हमें दो टाइमलाइन में सेम कैरेक्टर की कहानी दिखाएगी। प्लस साथ ही टीजर को देखने में ऐसी भी वाइब आ रही है कि ये कोई नॉर्मल मसाला मूवी नहीं होने वाली है, यानी इसमें इमोशनल इंग्रेडिएंट भी भर भर के होंगे। अगर आप Varun Dhawan और उनके बेटी के बीच का बॉन्ड देखेंगे तो उससे बात क्लियर हो रही है कि इस फिल्म में एक इमोशनल थ्रेट को भी कैरी किया जाएगा और प्रोबेबली उनकी वाइफ के कैरेक्टर को कुछ हो जाता है जिसी का वो बाद में बदला लेते हैं। और यही पे एंट्री होने वाली फिल्म के विलन की, जो कि जैकी श्रॉफ होंगे, जो कि अपने लुक में बहुत ही ज्यादा डार्क और मेनेसिंग लग रहे हैं। इनफैक्ट सच बोलूं तो टीजर में जिस तरीके की उनकी बॉडी लैंग्वेज दिखाई गई है, प्लस जिस तरीके के उनके जेस्चर्स हैं, इसको देखने में तो ऐसा ही लग रहा है कि प्रोबेबली वो फिल्म में Varun Dhawan को भी बिल्कुल कच्चा चबा जाएंगे। इन सिंपल वर्ड ये फिल्म हो सकता है लोग Varun Dhawan के लिए देखने तो जाएं, लेकिन जब वो थिएटर से बाहर निकले तो अल्टीमेटली वो जैकी श्रॉफ के फैन बन जाए। बाकी I am sure ये न्यूज तो आपको पता चल ही चुकी होगी कि इस फिल्म में सलमान खान का एक एक्सटेंडेड कैमियो होने वाला है। इनफैक्ट खबरें तो ऐसी भी हैं कि सलमान खान ने Baby John के लिए अपना कैमियो ऑलरेडी शूट कर लिया है और प्रोबेबली उसकी जो ड्यूरेशन है वो तकरीबन 15 से 20 मिनट होने वाली है। इनफैक्ट बताया तो ऐसा जा रहा है कि सलमान खान की फिल्म में जो एंट्री होगी वो बहुत ही बड़े एक्शन सीक्वेंस में होगी, जिसको काफी ह्यूज स्केल पे माउंट किया गया है। ऐसा बताया जा रहा है कि उस पर्टिकुलर एक्शन सीक्वेंस के लिए कई करोड़ों रुपए भी खर्च हुए हैं। तो ऐसे में हम ये होप कर सकते हैं कि उनका कैमियो फिल्म में एक्चुअली डिलीवर करे, ना कि हमारे साथ कैमियो के नाम पे कोई स्कैम हो जाए, जैसा कि सिंघम अगेन में हुआ है, जहां उनका सिर्फ दो सेकंड का कैमियो है। जिसके बाद अगर मैं दो ऐसी चीजों के बारे में बात करूं जिसके बारे में मैं थोड़ा सा स्केप्टिकल हूं, तो उसमें सबसे पहली चीज ये आती है कि ये फिल्म भी एक रीमेक है। हम सब जानते हैं कि पिछले दो सालों में हिंदी ऑडियंस ने रीमेक्स को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट नहीं किया है। इनफैक्ट बहुत कम ही रीमेक्स हैं जो कि बॉक्स ऑफिस पे एक्चुअली वर्क किए हैं। दृश्यम और शैतान इसका प्राइम एग्जाम्पल है, लेकिन दोनों की सक्सेस में एक चीज कॉमन थी कि ये दोनों ही फिल्में हिंदी में किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पे नहीं अवेलेबल थी। बट वहीं अगर मैं विजय थलापति की थेरी की बात करूं तो ये फिल्म यूट्यूब के गोल्ड माइंस चैनल पे हिंदी में बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है।
तो अगेन ऐसे में बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है कि क्या ऑडियंस ऐसी फिल्म देखने जाएगी जो कि उनको ऑलरेडी फ्री में हिंदी में देखने को मिल जाएगी। सेकेंडली फिल्म के लीड में Varun Dhawan दिखाई दे रहे हैं एंड ऑल दो उनको काफी मासी वे में प्रेजेंट तो किया गया है, लेकिन उनकी जो डायलॉग डिलीवरी है प्लस जो उनकी बॉडी लैंग्वेज है वो कहीं से भी मास हीरो की नहीं लगती। इनफैक्ट Varun Dhawan ने खुद कई इंटरव्यूज में कहा है कि उनकी वॉइस एक बेबी वॉइस है। इनफैक्ट मैं अगर इस पर्टिकुलर टीजर की बात करूं तो ये पूरा टीजर बहुत ही डार्क और मासी वाली वाइब दे रहा था, लेकिन जैसे ही Varun Dhawan का डायलॉग आता है कि मेरे जैसे तो बहुत आए होंगे लेकिन मैं पहली बार आया हूं, वैसे इस पूरे टीजर का जो टोन है वो बहुत ही ड्रास्टिकली शिफ्ट हो जाता है। ऑनेस्टली उस टाइम मेरे दिमाग से Baby John निकल के पूरी मैं तेरे हीरो वाली वाइब आने लग गई। तो बेसिकली जब हम रणबीर कपूर को एनिमल में देखते हैं या फिर शाहरुख खान के विक्रम राठौर को जवान में देखते हैं तब तो हमको प्रॉपर मासी वाली वाइब आ जाती है। तो ऐसे में बहुत बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या Varun Dhawan भी वही मैजिक क्रिएट कर पाएंगे जो कि मास जॉनरा में रॉकी भाई या फिर पुष्पा जैसे कैरेक्टर्स कर रहे हैं। तो अभी तो उसका आंसर मिलना डाउटफुल है। तो I am sure मुझे और आपको ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर का इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि ये फिल्म इस साल क्रिसमस पे रिलीज हो रही है और वही इसका डायरेक्ट क्लैश होगा मुफासा the lion king से। तो ओवरऑल मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे पर्सनली Baby John का टीजर काफी ज्यादा प्रॉमिसिंग लगा। I genuinely feel कि जो इस फिल्म का ट्रेलर होगा वो इस फिल्म के बारे में कुछ ज्यादा रिवील करेगा। बस मेरी दिल से एक्सपेक्टेशन बस यही है कि जिस तरीके से दो फिल्मों ने इस साल हमारी दिवाली बर्बाद करी है उस तरीके से ये दो फिल्में हमारे क्रिसमस को आबाद कर दें।